नमस्कार दोस्तों मैं सिर्ण प्रोफेसर अंतिमा आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती है हमारे चैनल हिंदी नारी में दोस्तों पीजीटी की बहुत बड़ी भड़ती हमारे सामने दिख रही है यहाँ पर 6000 प्लस पदों पर यह भड़ती आ रही है और आप सब तयार हो जाएं कमर कस्त लें इस नई भड़ती के लिए क्योंकि इस भड़ती के लिए आविदन सुरू हो गया है और बहुत जल्दी ही यह पूरी भड़ती प्रक्रिया सुरू कर दी जाएगी आएए देखते हैं इस भड़ती के विस्तरत विग्यापन पर दोस्तों यह रहा विस्तरत विग्यापन राजस्थान लोक सिवा आयोग द्वारा यह विग्यापन निकाला गया है जैसा कि आप सामने देख सकते हैं कि यह 28.2022 को यह विग्यापन निकाला गया है आएए हम पूरी विग्यापन को विस्तार से जैसे कि हां सुरू में लिखा गया है कि आयोग द्वारा माधिमी सिक्षा विभाग के लिए राजस्थान सिक्षा राज एवं अधिनस्त सेवा नियम दोहजर इकिस के अंतरगत प्राध्यापक स्कूल सिक्षा लेक्चरर स्कूल एजुके प्यार बढ़ोतर भी की जा सकती है कि आधार पर वर्गवार वर्गी करण यहां आपके सामने दिख रहा है यहां पर एक जो शब्द है पद अस्थाई है इसमें आम लोग बहुत कंफ्यूज होंगे यहां मैं पहले ही बता दूं कि यह पद का जो नेचर होता है वह अस्थ लिखा जाता है इसने कंफ्यूज ना हूं तो आई हम देखते हैं प्रतेक विशय पर कितने कितने सीट निकाली गई है तो यहां आप देख सकते हैं पूरा विस्तरत विग्यापन है लगभग 26 विशयों में यह विग्यापन निकाला गया है और सभी विशयों में बहुत अ मात्रा में सीट है आप देख सकते हैं कि लगभग 1000 हजारों की संख्या में यहां पर सीट निकाला गया है बायलोजी से ले करके यहां फिजिकल एजुकेशन तक हर विशय में अच्छी खासी भरती निकाली गए है और यहां पर पूरा डीटेल आप देख सकते हैं दिया गय गया है आप इसको देख सकते हैं यहां पर इस विक्यपती का PDF मैंने अपने टेलिग्राम चैनल पर भी डाल दिए हैं आप वहां पर आप वहां से भी जाके इसको download कर सकते हैं वहाँ पर भी इसका डीटियल देख सकते हैं आगे हम बात करते हैं कि इसकी सेक्षडिक अहरता क्या है तो सेक्षडिक अहरता बहुत सिंपल है आप देख सकते हैं आपर हर पद के हिसाब से छे से लेके 20 तक का जो पदे उसमें बताया गया है जो common eligibility मांगी गई है वो यही है कि post graduation or equivalent examination recognized by UGC in the relevant subject with degree or diploma in education recognized by the National Council of Teacher Education education government तो यहाँ पर इस पस्ट है कि आप पहली बात उस विशय उस जिस विशय से आवेदन कर रहे हैं उस विशय में PG postgraduate होने चाहिए इसके साथ ही B.E.E.D. मतलब educational degree or diploma मसला B.E.E.D. अनिवारे हैं इसमें form भढ़ने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आप देखिए तो इसी प्रकार से 6-20 के तरह इन्होंने पद संख्या 1,2,3,4,5 के लिए अलग से इन्होंने डीटेल दिया हुआ है कि अगर उनमें कुछ अलग से कुछ एक्स्टा क्वालिफिकेशन मागी गई है उसकी पूरे डीटेल यहाँ पर है अब सेक्षिट अहरता में एक और चीज यहाँ पर जो अच्छी भी है वो एड़ की गई है कि यहाँ पर अपेरिंग्स जो है वो अलाव किये गया है अब देखे कि पद की अपेक्षित सेक्षिट अहरता कि अंतिम वर्स में समलित हुआ हो या समलित होने वाला व्यक्ति भी आविदन के लिए पात्र होगा तो इसलिए जो अपेर्स है वो भी अलाव किये गया है पेग्रेट की बात करें तो समयनता भारा सरकार का जो पेग्रेट है लेवल है 4800 पेग्रेट पे यह जॉब है लेकिन यहाँ साथ में एक नोट भी निकाला गया है कि जब तक ये परिविक्षा अवधी रहेगी मतलब जब तक प्रोबेशन पीरिएड है तब तक एक फिक्स अमांट कर दिया गया है राजिसरकार द्वारा वही अमांट आपको पे किया जाएगा जब आपका प्रोबेशन पीरेट खतम हो जाएगा उसके बाद से आप इस पेड लेवल पर आपको सैलरी दी जाएगी आईु सी आपके 21 वर्स और maximum 40 वर्स होनी चाहिए तो यहां पर maximum की limit दे दी गई है minimum की limit दे दी गई है जहाँ पर कुछ शूट है यहां पर कुछ आवश्य है कुछ condition वे जो चूट है उसकी detailing यहां पर दी गई है आप detail में देख सकते हैं यहां पर अब इसकी कुछ अन्य विवरड पर बात करें तो चैन प्रक्रिया किस प्रकार से होगी ये एक दाव स्पस्ट कर दिया गया है कि जो चैन प्रक्रिया है वो रीटेन परिक्षा करवाई जाएगी रीटेन परिक्षा के आधार पर ही ये चैन होगा अभी तक इसमें साक्षातकार की कोई बात नहीं की गई है केवल रीटेन के बारे बताए गया है कि रीटेन के अधार पर ही जो है वो चैन होगा और रीटेन के एक्जाम में नॉर्मलाइजेशन हो सकता है, मॉडरेशन हो सकता है, स्केलिंग हो सकती है यह बात पहले स्पस्टिकर दी गई है परिशा का स्थान महा कब होगा यह भी डिसाइड नहीं है ज़स अब आपके अड्मिट कार्ड आएंगे तब यह परिशा वहाँ पे उसकी पूरी डीटेल उसमें दे दी जाएगी अब बात करें यहां पर आविदन के तो 5 मई से या आविदन सुरू हो जाएंगे 5 मई से लेकर के 4 जून तक यह आविदन आपके लिये जाएंगे यहाँ पर पूरा detail दे दिया गया है कि आवेदन की प्रक्रिया क्या होगी इस website पर जाकर कि आपको आवेदन करना है आप पूरा step by step और detail में पढ़ लें इसके आवेदन शुल्क की बात करूं तो यहाँ जो देख सकते हैं कि आप जो परिछा शुल्क है वहाँ पर पूरी detail द जा ज़ब गई है वो आप जरूर समझ लें कि यदि आप किसी भी तरह का संशोधन कर्वाते हैं अपने फॉर्म में तो इसके लिए 500 उपकर प्रती संशोधन करवाते हैं अपने फॉर्म में फॉर्म भरते वक्त आपको कोई तुर्टु जाते इसमें वहां पर देना होगा तब आप फॉर्म में शंशोधन करवा सकते हैं इसलिए जो फॉर्म है वह बहुत अच्छे से भरें और फॉर्म भरते वक्त जिस भी mobile का यूज करें जो भी mail का यूज करें ध्यान रहे वो आपका ही हो क्योंकि उसी mail और उसी mobile पर ही हमेशा आपके message आएंगे तो अपने ही mail या अपने mobile का ही अपने mobile नंबर का प्रयोग करें अब बात करते हैं कि exam के प्रारूप का तो exam कैसा होगा तो आप यहां पर यह भी पूरा इस notification में आयोगने इस पस्ट किया ह है कि दो पेपर होंगे जिसमें पहला पेपर है वो kawan है जर्नल स्टी का पेपर होगा यह जो पेपर होगा 150 नंबर का पेपर होगा वहीं जो दूसरा पेपर है वो आपके subject का होगा सबजेक्ट नंबरों का होगा तो 150 और 300 तूटल 450 नंबरों का ये पूरा एक्जाम होगा और एक बात और यहां पे जो है वह मेंशन की गई है कि और तो आयोक ने बहुत बारिकी से पूरा नोटिफिकेशन निकाला है आप सब इसको डीटेल से पढ़ लें पहला चोपेपर है वो डेल घंटे का होगा बढ हो जो आपका आपका सेलेक्शन है वो होना है अभी तक साक्षतकार की कहीं बात नहीं की कहीं भी बात नहीं की गई है तो यह पूरा नोटिफिकेशन आप सब पढ़ लें पूरा डेटेल नोटिफिकेशन आपको आरपियसी के साइट पर भी उपलब्द है और इसके साथ मैंने अपने टेलिग्राम चैनल पर भी पूरा नोटिफिकेशन डाल दिया है और इस विग्यपती से जुड़ी जो भी आपके डौट हो जो भी डौट है जो भी क्वेशन आपके है आप सब को से कमेंट शेक्शन में मेल में पूछ सकते हैं तो जल्दी फॉर्म भर दीजिए और लग जाएगे तैयारी में मेरे और मेरे चैनल के तरफ से आप सभी को धेरो शुब कामना है शुक्रिया